गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का ZOOLOGY की ऑनलाइन क्लासेस में हार्दिक स्वागत है। प्रीवियस क्लास में अपन ने ग्राफ्स कैसे बनाते हैं, यानी कि ग्राफ्स का, अ, के थ्रू अपन डाटा को कैसे प्रेजेंट करते हैं, तो ग्राफिक प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा वो टॉपिक स्टार्ट किया था। उसमें अपन ने उसकी मेरिट्स और डीमेरिट्स, यानी कि इसमें क्या अच्छाइयाँ हैं क्या बुराइयाँ हैं, वो जानी। इसके अलावा कंट्रीब्यूशन ऑफ ग्राफ, यानी ग्राफ को कैसे बनाते हैं अपन, जो अपन पहले भी बनाते थे फिजिक्स की फाइल में, प्रे-, अ, केमिस्ट्री की फाइल में, या फिर इलेवन ट्वेल्थ क्लास में, तो अपन ने यहाँ पे फिर से उसको ग्राफ को बनाना सीखा है कि अपन दो लाइन खींचते हैं, एक तो खड़ी और एक आड़ी, लॉन्गिट्यूडिनल और लेटीट्यूडिनल, और बीच में यहाँ जहाँ पे ये दोनों लाइन्स एक दूसरे को काटती है उसे अपन जीरो पॉइंट से शो करते हैं। ठीक है, तो ऐसे मैंने आपको ग्राफ बनाना फिर से समझाया था और फिर ये बताया था कि ये जो ग्राफ है ये टू टाइप के होते हैं, यानी इन ग्राफ के माध्यम से अपन डाटा को टू टाइप से प्रेजेंट कर सकते हैं। फर्स्ट तो था graphs of time series, graphs of time series, जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि कोई भी अगर पास अपने पास डाटा दिया है, अगर उसको अपन टाइम के अकॉर्डिंग किसी सीरीज को वर्गीकृत करें तो जो अपने पास ग्राफ प्राप्त होंगे उनको अपन कहेंगे हिस्टोग्राम्स। हिस्टोग्राम्स जैसे मान लो किसी क्लास से वेट से संबंधित डाटा दिया है, तो उससे संबंधित अपन ने टाइम को तो यहाँ पे शो किया था और उससे संबंधित स्टूडेंट्स को यहाँ शो किया था। फिर अपन ने टेबल को देखते हुए कुछ पॉइंट्स बनाए थे ऐसे, और उनको पॉइंट्स को मिलाते हुए एक लाइन भी खींची थी। तो ऐसे जो अपन को ग्राफ प्राप्त हो रहे थे उनको बोल रहे थे अपन ग्राफ ऑफ टाइम सीरीज। आज जो नेक्स्ट टाइप लेंगे अपन वो है ग्राफ्स ऑफ फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। यहाँ पे फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन से आज से है, मैंने आपको पहले भी समझाया था, आवृत्ति वितरण।
कोई नई चीज़ नहीं है अपने लिए, इस ये टॉपिक अपने पहले भी आ चुका है फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का, जिसमें अगर आपको याद हो तो मैंने वेरिएबल्स बताए थे, दो प्रकार के होते हैं। यहाँ से क्वेश्चन भी बना था कि वेरिएबल्स कितने टाइप के होते हैं, दो टाइप के होते हैं, डिस्क्रीट और कंटिन्यूस। ये क्वेश्चन भी आ चुका है आपके सीनियर्स के। तो आज अपन ग्राफ्स को, ग्राफ्स में फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को कैसे शो करते हैं या इससे रिलेटेड जो ग्राफ बनते हैं वो कैसे बनते हैं, उनको आसानी से समझने की कोशिश करेंगे। तो इनको बनाने के लिए इनके कुछ टाइप्स दिए हुए हैं। जैसे फर्स्ट टाइप है हिस्टोग्राम्स। यहाँ पे ये हिस्टोग्राम अलग था टाइम से रिलेटेड, यहाँ पे है आवृत्ति से संबंधित, इन्हें बोलते हैं आवृत्ति चित्र। कब? जब फ्रीक्वेंसी से संबंधित ग्राफ बनाना हो तब। यहाँ पे टाइम लिया था अपन ने। सेकंड है फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन। यहाँ पे फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन का मतलब है आवृत्ति बहुभुज। पॉलीगन का मतलब है बहुभुज से, जिसकी भुजाएँ बहुत सारी हो। ये सेकंड टाइप है। ऐसे ही थर्ड टाइप एक और है फ्रीक्वेंसी कर्व। कर्व को बोलते हैं वक्र। First histogram, second frequency polygon जिसे बोलते हैं आवर्ती बहुभुज, थर्ड है फ्रीक्वेंसी कर्व। कर्व का मतलब है वक्र से। एक टाइप और दे रखा है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व या ओगिव। ओगिव कार्टून शो भी आते हैं, लेकिन वो वाला ओगिव नहीं है। इसका मतलब है कर्व से, वक्र से, एक ग्राफ से। तो ये चार प्रकार के फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन से संबंधित या आवृत्ति वितरण से संबंधित ग्राफ्स बनाए जाते हैं। अब प्रत्येक अपन इंडिविजुअल इनमें से एक एक टाइप लेंगे और उनको एक एग्जाम्पल लेके बनाने कर समझने की कोशिश करेंगे। जैसे सबसे पहले है हिस्टोग्राम्स, जिन्हें बोलते हैं आवृत्ति चित्र। अगर आपको याद हो तो मैंने जब graphs, graphic presentation of data start किया था तब मैंने आपको ये बताया था कि इनके लाभ यही है कि इनसे अपन कंटिन्यूस सीरीज के जो वेरिएबल्स होते हैं, कंटिन्यूस सीरीज वाले कौन से, जैसे 30 से 40 है, 40 से 50 है, यानी ऐसे डाटा या ऐसे मान जिनको अपन पूर्णांकों के अलावा दशमलव में भी लिखते हैं। ये मैंने पहले समझा चुका आपको अच्छे से। तो ऐसे जो डाटा होंगे उनको अपन इन ग्राफ्स के माध्यम से प्रदर्शित कर सकते हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था, अगर आपने ध्यान से समझा हो उस चीज़ को। तो फर्स्ट नंबर पे लेंगे अपन हिस्टोग्राम्स। हिस्टोग्राम्स कैसे बनते हैं, क्या रूल्स हैं इनके, इनमें से कोई सा भी एक आपको मेन एग्जाम में पूछा जा सकता है। जैसे कोई आपको डाटा दे दिया और पूछ लिया कि संबंधित डाटा से हिस्टोग्राम बनाइए, तो आप अगर आपको रूल्स पता है तो आप आसानी से बना सकते हो, नहीं पता है तो जय सिया राम। फर्स्ट नंबर पे हिस्टोग्राम्स। सबसे पहले रूल्स जान लेते हैं अपन। हिस्टोग्राम बनाने के लिए क्लास इंटरवल, जिसे हिंदी में बोलते हैं वर्ग अंतराल, क्लास इंटरवल को हमेशा हिस्टोग्राम्स बनाते टाइम अक्स एक्सिस पर तथा इससे संबंधित जो फ्रीक्वेंसी होगी, फ्रीक्वेंसी मीन्स आवृत्ति, उसको वाई एक्सिस पर शो किया जाता है। अब ये एक्स एक्सिस क्या है, वाई एक्सिस क्या है, मैंने ग्राफ कैसे बनाते हैं उस टाइम आपको बता दिया था। जैसे एग्जाम्पल लिया है मैंने, ये ये जीरो, ये एक्स और ये वाई। तो मैं बोल रहा हूं कि एक्स एक्सिस पर तो क्लास इंटरवल शो की जाती है, जबकि वाई एक्सिस पर इससे संबंधित फ्रीक्वेंसी शो की जाती है। जैसे एक एग्जाम्पल आ गया, मान लो कि अपने क्वेश्चन में 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60 और 60 से 70, ये प्राप्तांक है B.SC फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के।
प्राप्तांक, और इधर है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। जैसे मान लो कि आठ स्टूडेंट्स के नंबर आए बीस से लेके तीस तक, ऐसे ही दस स्टूडेंट, ये पंद्रह, ये बीस, ये मान लेते हैं बारह। ये डाटा मिला है अपन को क्वेश्चन में। और अगला बोल रहा है कि इससे आप हिस्टोग्राम बना के हमें दिखाओ, तभी मैं नंबर दूंगा आपको छः, वरना नहीं दूंगा। तो अपन को क्या करना है, अपन को रूल पता है कि एक्स एक्सिस पे तो अपन को इस लाइन पे तो अपन को क्या प्रदर्शित करने हैं, क्लास इंटरवल यानी कि ये वाले, और वाई एक्सिस पे फ्रीक्वेंसी, इससे संबंधित फ्रीक्वेंसी क्या है, ये वाली, इसको कहाँ पे प्रदर्शित करना है, वाई एक्सिस पे, यहाँ पे। इजी। तो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ट्वेंटी से। ये लो ट्वेंटी, ये थर्टी, ये फोर्टी, ये फिफ्टी, ये सिक्सटी और ये सेवेंटी। यहाँ पे क्या लिखा है अपन ने, प्राप्तांक। तो ये नियम है, जो भी जहाँ पे प्रदर्शित कर रहे हैं उसके नीचे लिखना होता है ऐसे। इधर हमने प्राप्तांक लिखे हैं, इधर क्या लिखना है अपन को, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो तिरछा मैं लिख नहीं सकता तो यहाँ पे साइड में लिख रहा हूँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इधर। तो कैसे है, आठ है, दस, यानी पाँच का अंतर है इनमें अपन देखें तो। तो पाँच के गैप में अपन ये फ्रीक्वेंसी प्रदर्शित कर दिए, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, ये तीस। ये लो जितना काम तो अपन ने कर दिया। अब अपन को क्या करना है, इस टेबल को देखते हुए जैसे बीस से तीस प्राप्तांक कितने स्टूडेंट्स के पास है, उससे संबंधित अपन को आयत बार खींचना है, रेक्टेंगुलर बार खींचना है। और वो कैसे खींचना है उसका नियम एक और दे रखा है इसमें, वो ये है कि क्लास इंटरवल के जो आयत बार बनेंगे वो परस्पर जुड़े हुए दिखाई देने चाहिए। जैसे ये अपन ने बार खींचा एक, तो दूसरा बार इसे चिपका हुआ ऐसे, तीसरा भी इससे चिपका हुआ ऐसे, हमेशा ऐसे दिखाई देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कंटिन्यूस फ्रीक्वेंसी या वेरिएबल्स लिए है अपन, इसलिए ये चिपके हुए होंगे बार्स। और अपन इसमें अगर गौर से देखना चाहे तो ये टू डायमेंशनल डायग्राम्स की तरह है, यानी द्विविमीय चित्र। द्विविमीय चित्र में अपन ने लंबाई और चौड़ाई इन दो चीजों का यूज में लिया था। लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, तो ये एक प्रकार के द्विविमीय चित्र या टू डायमेंशनल डायग्राम्स भी कहलाते हैं। अब बनाते हैं अपन, अब रूल्स पता चल चुके हैं अपन को। बीस से तीस प्राप्तांक वाले स्टूडेंट्स की संख्या है आठ। बीस से तीस, ये लो जी, 20 से 30 कितने हैं? 8। 5 से और 10 के बीच में आने हैं 8। ये लो, ये मैंने खींच दिया एक आयत बार। 20 से 30 और 8 मान लेता हूं मैं यहां पे है, तो ये 20 से 30 के 8 स्टूडेंट्स हो गए। नेक्स्ट क्या है? 30 से 40, यानी यहीं से स्टार्ट करना पड़ेगा मेरे को। कितने स्टूडेंट्स है? 10। ये लो, चिपका हुआ है, जुड़ा हुआ दिखाई दे रहा है, तो ऐसे ही बनाना है क्योंकि ये रूल था इसका। फिर नेक्स्ट है 40 से 50, 40 से 50 से कितने हैं? 15 स्टूडेंट्स, ये लो 15। फिर है 50 से 60, 20 स्टूडेंट्स, ये 20 स्टूडेंट्स। फिर है 60 से 70, 12 स्टूडेंट्स, यानी 10 से थोड़ा सा ऊपर, ये लो। तो इस तरह से अपन को बनाने हैं हिस्टोग्राम्स। बहुत ही इजी है, एक दूसरे के चिपके हुए दिखाने, अलग-अलग नहीं दिखाने हैं। डायग्राम्स में जो अपन ने इनको अलग-अलग दिखाया था, लेकिन, लेकिन यहाँ पे अपन को इनको जुड़े हुए दिखाई देंगे, क्योंकि यहाँ पे अपन कंटिन्यूस वेरिएबल्स या अखंडित चर यूज में ले रहे हैं। 30 से 40, 40 से 50, ऐसे। तो ऐसे अपन हिस्टोग्राम आसानी से बना सकते हैं। अब नेक्स्ट टाइप लेंगे अपन, वो है क्या था? फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। हिस्टोग्राम्स तो बना लिए अपन ने फर्स्ट टाइप, अब चलते हैं सेकंड टाइप पे, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन, जिन्हें बोलते हैं बहुभुज। इनमें थोड़ा बहुत अंतर चेंज करना है, बाकी सेम वही रहेगा। अभी जब बनाऊंगा तब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, बहुत ही जल्दी से। फ्रीक्वेंसी पॉलीगन या आवर्ती बहुभुज बनाने का नियम यही है कि जो अपन ने हिस्टोग्राम्स बनाए हैं, इन हिस्टोग्राम्स की जो आयत बार है, इन्हें क्या बोलते हैं अपन? आयत बार। इन आयत बार के सबसे ऊपरी वाले भाग, सबसे ऊपर वाले भाग यही तो है, सबसे ऊपर वाला शिखर, इनका सबसे ऊपरी भाग के मध्य बिंदु, इनका मध्य बिंदु, इसका ये रहा, इसका ये रहा, इसका भी ये रहा, इसका भी ये रहा और इसका ये रहा। फिर से रिपीट कर रहा हूं, हिस्टोग्राम्स की जो आयत बार है, इनके सबसे ऊपर वाले भाग के मध्य बिंदुओं को मिलाने पर फ्रीक्वेंसी पॉलीगन प्राप्त होते हैं।
इनके मध्य बिंदुओं को मिलाने पर आवृत्ति बहुभुज प्राप्त होता है। ये ऐसे ग्राफ है जिनके माध्यम से दो या दो से अधिक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन या आवृत्ति वितरण को या उनमें अपन आसानी से तुलनात्मक अध्ययन कर सकते हैं। अब मैंने कह तो दिया कि बीच वाले जो पॉइंट्स है आयत बार के हिस्टोग्राम्स के, उनको मिलाने पर, तो मिलाना भी है इनको, तो मिलाओ, येलो येलो, ये मिल गया, बन गया फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। जो जो मध्य बिंदुओं को अपने मिलाते हुए लाइन खींची है, इसको ही बोलेंगे फ्रीक्वेंसी पॉलीगन या आवृत्ति बहुभुज। क्लियर? ठीक है, नेक्स्ट टाइप लेते हैं, फ्रीक्वेंसी कर्व। यही था थर्ड। फ्रीक्वेंसी कर्व यानी कि वक्र, ये इस प्रकार बनाए जाते हैं कि इनका क्षेत्रफल जिसे बोलते हैं एरिया, उतना ही रह जाता है जितना कि फ्रीक्वेंसी पॉलीगन का था या आवर्ती बहुभुज का था। ठीक है, तो।